हेलो स्टूडेंट, इससे पिछली वाली वीडियो में हमने स्टडी किया था what is refraction, refraction क्या है, और इस वीडियो में हम स्टडी करेंगे what are the laws of refraction. तो refraction आपको याद होगा क्या था कि जब कोई रे जो है एक पाथ से दूसरे पाथ पर आती है, सॉरी एक मीडियम से दूसरे मीडियम में आती है, तो वो अपने पाथ से डाइवर्ट हो जाती है। This phenomena is known as refraction. ठीक है, अब refraction के टू लॉज हैं। What are these laws? देखिए refraction तो ये आपको ध्यान ही होगा, ये इंसिडेंट रे आई एक मीडियम से दूसरे मीडियम में, तो ये अपने पाथ से डाइवर्ट हो गई। ठीक, अब ये इंसिडेंट रे है, ये रिफ्रैक्टेड रे है और एक ये नॉर्मल है। ठीक, तो टू लॉज हैं refraction के। फर्स्ट लॉ क्या कहता है कि इंसिडेंट रे रिफ्रैक्टेड रे, अगर दो मीडियम हैं तो उसमें कोई light की रे के लिए इंसिडेंट रे, रिफ्रैक्टेड रे और पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पे जो नॉर्मल है, तीनों सेम प्लेन में होते हैं। This is the first law of refraction. ठीक है, पहला नियम क्या कहता है, इंसिडेंट रे यानी आपतित किरण और ray of refracted, refracted ray यानी आप अपवर्तित किरण और आपतन बिंदु पे अविलंब normal on the point of incidence, तीनों ही जो है सेम प्लेन में होंगे। सेम प्लेन का मतलब क्या है, जैसे ये बोर्ड है तो इस बोर्ड में ही जो है इसी प्लेन में इंसिडेंस रे होगी, इसी प्लेन में जो है रिफ्रैक्टेड रे होगी, this is refracted ray, और इसी प्लेन में जो है नॉर्मल होगा। ये नहीं है कि नॉर्मल इस तरह से हो, ठीक है, ये प्लेन अलग हो जाएगा, ये जो बोर्ड का प्लेन है that is same plane, तो सेम प्लेन में होगा, एक ही तल में होता है। इंसिडेंट रे आपतित किरण, रिफ्रैक्टेड रे अपवर्तित किरण और normal on the point of incidence आपतन बिंदु पे अविलंब, तीनों एक ही तल में होते हैं, तीनों सेम प्लेन में होते हैं। ठीक है, this is the first law of refraction. And second law क्या है, एक और है इसका सेकेंड लॉ। सेकेंड लॉ के अकॉर्डिंग जो ये आई है एंगल ऑफ इंसिडेंस और दूसरा एंगल of refraction, इनकी दोनों की जो साइन है या ज्या है उनका रेशियो जो है वो कांस्टेंट होता है। Sine I upon sine R is equal to constant. ठीक, इनका रेशियो जो है दो मीडियम के लिए हमेशा कांस्टेंट रहता है। इसको स्नेल का नियम भी कहते हैं। स्नेल ने जो है इस पे काफ़ी रिसर्च की थी, इसने एक्सपेरिमेंट किए थे और उसने जो है क्या ऑब्जर्व किया अपने एक्सपेरिमेंट्स में।
जो साइंटिस्ट स्नेल थे उन्होंने क्या किया, दो मीडियम लिए, ठीक है। एक इधर मीडियम ले लिया हमने, सपोज एयर है और इधर ग्लास है, ठीक। तो उन्होंने क्या किया, ये कोई पॉइंट लिया एंगल ऑफ इंसिडेंस, इस पे हमने नॉर्मल ड्रॉ कर लिया है, तो उस पे जो है कोई रे इंसिडेंट हुई इस तरह से, angle of I I one लिया हमने इसको, ठीक है। तो ये जब दूसरे मीडियम में आई तो क्या हुई, थोड़ी सी बैंड हो गई, ये एंगल ऑफ are, ये रिफ्रैक्टेड रे, ठीक है। तो यहाँ पर उन्होंने इसका रेशियो निकाला, sine I one upon sine R one, ठीक है। अब उन्होंने मीडियम चेंज नहीं किया लेकिन एंगल ऑफ इंसिडेंस चेंज किया। अब दूसरी उन्होंने फिर से आई का वैल्यू जो है आई की चेंज करने के बाद फिर देखा उन्होंने, ये अब हमने आई की वैल्यू चेंज कर दी, अब ये मान लिया आई टू है, ये रिफ्रैक्टेड रे, ये आर वन है, ये इंसिडेंट रे, रिफ्रैक्टेड रे। फिर इन्होंने यहाँ पर निकाला sine I two upon sine R two, फिर इसकी वैल्यू निकाली, what is the ratio of sine I two and sine I two. फिर एक बार फिर से इन्होंने जो है एंगल ऑफ इंसिडेंस चेंज करके फिर देखा, इस तरह से इन्होंने कई बार एक्सपेरिमेंट किया। ये अब हमने ले लिया I three angle of incidence, ठीक है। अब इसके लिए फिर ये आर की वैल्यू जो है आर थ्री ले ली, ठीक। अब यहाँ पर उन्होंने फिर निकाला sine I three upon sine R three, ठीक है। तो इन्होंने क्या देखा, हर बार जो है मीडियम अगर ए, एक तरफ का जो है वही मीडियम दूसरी तरफ सेम, इधर एयर लिया है तो इधर ग्लास लिया है, लेकिन आई की वैल्यू चेंज कर करके इन्होंने देखा I one I two I three. तो क्या देखते हैं कि जो sine I one upon sine R one है उसकी जो वैल्यू आई same value sine I two upon R two की आई, और same value sine I three upon sine I three upon sine R three की आई। तो इस तरह से उन्होंने क्या निष्कर्ष निकाला, उन्होंने कहा कि sine I upon sine R दो मीडियम्स के लिए हमेशा कांस्टेंट रहता है, नियत रहता है, नियतांक। Sine I upon sine R is equal to एक कांस्टेंट होगा, एक नियतांक होगा। उस नियतांक को उन्होंने नाम दिया एन। This is the, इसको इन्होंने नाम दिया एन का refractive index. What is this N? This is रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, अपवर्तनांक। ठीक है, अगर एक माध्यम वन है दूसरा टू है तो एक माध्यम का दूसरे माध्यम के सापेक्ष ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स या अपवर्तनांक होगा। ठीक, तो this law is known as Snell's law और यही सेकेंड law of refraction है। ठीक है, तो दोनों लॉ आपको समझ में आ गए। What is the first law of refraction, what is the second law of refraction. First law क्या कहता है कि जो एंगल ऑफ जो इंसिडेंस रे है, जो रिफ्रैक्टेड रे है और इंसिडेंस पॉइंट पे जो नॉर्मल है, तीनों सेम प्लेन में हो गए। और सेकेंड लॉ कहता है कि जो साइन आई है, इंसिडेंट एंगल की साइन, साइन आई और ये रिफ्रैक्टिव एंगल इसका साइन are, दोनों की ज्या का अनुपात रेशियो एक हमेशा कांस्टेंट रहता है दो सेम मीडियम्स के लिए। ठीक है, this is the second law of refraction और snell's law. ठीक है, ओके, समझ में आ गया। अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो को, मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, जिससे कि और इसको बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे नेक्स्ट वीडियो का लिंक आपको सब।